तो आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं IPv4 address के बारे में। अगर आप ये IPv4 का जो एड्रेस का मैं सीरीज़ बना रहा हूँ, इस वीडियो को अगर आप कंप्लीट देख लेते हैं तो आप IP address में हर तरह का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और IP address आपके लिए समझना बहुत ही आसान होने वाला है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और आपको IP address से संबंधित फिर भी कोई क्वेश्चन या सुझाव रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मैं इसको पूरा एक्सप्लेन और सिंपल भाषा में एक्सप्लेन करने वाला हूँ ताकि आप लोगों को एक अच्छे तरह से प्रैक्टिकली समझ में आ जाए कि IP address कैसे काम करता है। और इसका एक सीरीज़ मैं आप लोग बना दिया हूँ। अगर आप ये वीडियो नहीं देखते हैं तो IP address जो प्रैक्टिकल इंडस्ट्री में काम आता है आप उसे मिस कर सकते हैं। दोस्तों, इस सीरीज़ में हम आपको बताने वाले हैं story behind IP address. IP address किस तरह से काम करता है एक स्टोरी के माध्यम से आप लोगों को समझाने वाला हूँ। यहाँ मैं आपको बताने वाला हूँ कि mac address क्या होता है, उसका पूरा फुल डिटेल्स मैं समझाने वाला हूँ। I P four, I P V four addressing का फुल डिटेल्स मैं बताऊँगा, Subnetting एक्सप्लेन करूँगा सिंपल वेज में ताकि इंडस्ट्री में किस तरह से Subnetting का यूज़ होता है और आप इसे वो कैसे आसानी से समझ सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट हमें बताते हैं कि IP address तो समझ जाते हैं लेकिन Subnetting समझ नहीं पाते हैं। तो ये जो सीक्वेंसिंग जो स्टोरी के माध्यम से आप लोग को बताने वाला हूँ, अगर इस स्टोरी को अच्छा से समझ लेते हैं आप तो आपको IP address समझना बहुत ही आसान होने वाला है, राइट। चलिए हम समझते हैं एक स्टोरी के माध्यम से। जैसे आप देख पा रहे हैं एक इंडियन पोस्ट का मैं एक उदाहरण अगर मैं लेता हूं तो आपको यहाँ पर इजी समझ में आने वाला है। देखिए यहाँ पर कि जब हम कोई मेल यानी कोई चिट्ठी वगैरह जब हम कहीं सेंड करते हैं, राइट, तो सेंड करते समय हम लोग एक फॉर्मेट को फॉलो करते हैं जहाँ पर हम लोग फ्रॉम यानी कि कहाँ से वो चिट्ठी जा रहा है, यानी कि वहाँ पर मैं इस जगह में हम लोग क्या करते हैं कि अपना एड्रेस यहाँ डालते हैं ताकि हमारा जो एड्रेस है फ्रॉम वो एड्रेस पर डालते हैं, जहाँ पर हम लोगों का होता है नाम होता है और हमारा जो एड्रेस होता है, जो घर का जो एड्रेस होता है वो सब डालते हैं, कंट्री कोड जो होता है वो हम लोग डालते हैं और जहाँ जाना है। अब टू एड्रेस में क्या डालते हैं, टू में हम लोग डालते हैं कि कि कौन सा व्यक्ति को मिलने वाला है, उसका बिजनेस नेम क्या है, स्ट्रीट का नाम क्या है, सिटी का नाम क्या है, स्टेट का नाम क्या है, स्टेट का जो पिन कोड होता है, जिप कोड होता है, उसका आ, क्या कोड है और कौन सा कंट्री को जाने का है, राइट। तब हम उसे सेंड करते हैं। तो सेंड करने के बाद क्या होता है कि सपोज कि मैं यहाँ पर मैं सेंड कर रहा हूँ, कहाँ से सेंड कर रहा हूँ, सपोज मैं कश्मीर से सेंड कर रहा हूँ और वो जाना है बंगाल में जाना है, राइट। तो बंगाल में एक पर्टिकुलर पर्सन के पास जाना है। तो वो क्या होता है कि यहाँ पर एक सीक्वेंस के माध्यम से वहाँ तक पहुँचता है। तो क्या होता है कि यहाँ पर आपको अगर वो बंदा वहाँ पर अवेलेबल नहीं है तो वापस क्या होता है कि हमारा लेटर जो है वापस हमारे पास मिलता है। तो वहाँ फ्रॉम और टू, फ्रॉम का जो एड्रेस दिया हुआ है, अगर लेटर वहाँ पर नहीं नहीं पहुँचा, कोई रिसीव नहीं किया तो वापस हमें मिलता है। इस तरह से जो है काम करता है। उसी तरह से इंटरनेट में भी वैसा ही होता है। पूरे वर्ल्ड में इंटरनेट का जो है एक जाल बिछा हुआ है, देख पा रहे हैं, जहाँ पर इस एंड से अगर मान लीजिए कि हमको इस एंड में कम्युनिकेट करना होता है, राइट, तो हम लोग कैसे कम्युनिकेट करते हैं। यहाँ पर देखिए, देख पा रहे हैं ये ऐसे जाल बिछा हुआ है, ये जाल यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ से ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके लगा हुआ है। तो ये जाल जो लगा हुआ है इसको हम लोग बोलते हैं नेटवर्किंग, राइट। सो देखिए यहाँ पर क्या होता है, नेटवर्किंग क्या हुआ कि यहाँ पर बहुत सारे जो कंप्यूटर है आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है, एक वायर के माध्यम से हो सकता है या वायरलेस वो हो सकता है। ये वर्ल्ड में देख पा रहे हैं, जो अगर मैं वर्ल्ड मैप को देखूंगा तो वर्ल्ड में मैप इस तरह का समथिंग हमको दिखाई देता है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो पॉइंट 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 डॉट डॉट आपको जो दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये नेटवर्किंग का सेंट्रल पॉइंट है जहाँ से जो है कंप्यूटर वगैरह है वो कम्युनिकेट कर रहा है। तो वर्ल्ड में इस तरह से कंप्यूटर जो है कम्युनिकेट कर रहा है नेटवर्क पॉइंट से। और ये कनेक्शन जो है कैसे होता है, ये कनेक्शन देखिए होता है कि केबल के माध्यम से, समुद्र के अंदर से देखिए केबल जा रहा है, वहाँ केबल के माध्यम से जो कनेक्शन किए जाते हैं और उस कनेक्शन के माध्यम से जो है वहाँ पर वो काम होते हैं। अब हम समझते हैं अब एड्रेसेस क्या होता है। देखिए जैसे मैं बताया कि एक पर्टिकुलर जगह में पहुंचने के लिए अगर मान लीजिए इस पॉइंट से अगर इस पॉइंट में हमको पहुंचना है, राइट, सो यहाँ अगर पहुंचना है तो यहाँ पर एक एड्रेस होता है और इस एड्रेस पर पहुंचने के लिए जो एड्रेस यूज होता है that's called, इसको ही हम लोग बोलते हैं जनरली एड्रेस से कहाँ पर ये पहुंचने वाला है। सो अगर बात करें कि कंप्यूटर के लैंग्वेज में, तो कंप्यूटर के लैंग्वेज में एड्रेस जो होता है वो दो तरह का होता है। एक क्या होता है आपका फिजिकल एड्रेस, राइट, एक क्या होता है logical address, right. Physical address क्या होता है, देखिए फिजिकल एड्रेस को हम लोग mac address भी बोलते हैं, राइट। इसका फुल फॉर्म होता है media access control, right. So MAC address क्या होता है, mac address जो है हमारे जो डेस्कटॉप होते हैं, लैपटॉप होते हैं, वहाँ पर एक कार्ड लगा होता है जिसको बोलते हैं हम लोग एनआईसी कार्ड, राइट। एक ये वायर के माध्यम से होता है जिसको बोलते हैं लैन कार्ड हम लोग बोलते हैं। ये वायरलेस भी हो सकता है या कोई एडेप्टर के माध्यम से भी कनेक्शन कर सकते हैं। तो उस लैन कार्ड के अंदर में जो एड्रेस डाला जाता है इसको हम लोग बोलते हैं mac address. ये जो mac address होता है वो 48 बिट का होता है और हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में ये एड्रेस होता है, जो कि देखने में हमको ऐसा लगेगा, राइट। इसका एक सीक्वेंसिंग होता है। क्या होता है सीक्वेंसिंग, देखिए mac address में जो होता है 48 बिट का जो होगा ये जो है इस तरह का फॉर्मेट में रहेगा, देख पा रहे हैं। तो ये पहला जो है ये थ्री ऑक्टेट दिखाई दे रहा है, सेकेंड जो थ्री ऑक्टेट दिखाई दे रहा है, तो फर्स्ट थ्री जो ऑक्टेट है वो है ऑर्गेनाइजेशनली यूनिक आइडेंटिफायर। ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से जो है इस एड्रेस को जो आइडेंटिफाई किया गया है और ये जो है उस कंपनी के द्वारा जो है वो आइडेंटिफाई किया गया है। कैसे होता है देखिए मैं बताता हूँ आपको सिंपल और करके। जैसे कि एक mac address है, एक नेटवर्क कार्ड है। नेटवर्क कार्ड में आपको जो एड्रेस मिलेगा वो इस तरह का एड्रेस मिलेगा जो mac address का होगा। अब इस तरह कार्ड में जो दो डिवीजन किया हो गया, पहला जो डिवीजन होगा जैसे यहाँ दिखा है three eight D five four seven एक कार्ड है, उसका एक पहला जो पार्ट है ये है। और पहला पार्ट में क्या बोला गया, देखिए यहाँ एक कंपनी का एग्जाम्पल लिया गया है, आसूस का कंपनी है, और वहाँ पर जो है ओ यू जो एड्रेस है ये है, राइट।
ये क्या होता है कि एड्रेस फिक्स रहता है और उसके बाद से जो मैन्युफैक्चरिंग, जो मैन्युफैक्चर करता है, जो कि हर कार्ड का एक नंबर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं सीरियल नंबर, उस सीरियल नंबर से मैच करा करके उसका नेक्स्ट जो पार्ट है वो यहाँ पर किया जाता है। तो वो पार्ट कहाँ से शुरू हुआ, जीरो जीरो से शुरू हुआ और लास्ट जो पार्ट होगा वो एफ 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 से शुरू खत्म हो जाएगा, राइट। सो यहाँ से शुरू होगा, यहाँ तक खत्म, काउंटिंग होगा, राइट, काउंटिंग होगा, खत्म यहाँ पर होगा। तो इस तरह से जो है एड्रेस हम यहाँ पर देख पाते हैं। अगर बात करें कि अगर आप मान लीजिए कि आप देखना चाहते हैं आपके सिस्टम में जो आ, लगा हुआ है कार्ड उसका जो है mac address क्या है, तो अगर आप विंडोज सिस्टम अगर यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले चल जाना है आपको जो है कमांड प्रॉम्प्ट में जाना है, वहाँ पर टाइप करना है I P config slash all. अगर आप लिनक्स सिस्टम यूज़ कर रहे हैं कर रहे हैं तो टर्मिनल ओपन कीजिए और वहाँ पर टाइप कीजिए आई एफ कॉन्फिग, तो वहाँ पर आपको दिखा देगा। कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। जैसे आप कीजिएगा तो यहाँ दिखाएगा फिजिकल एड्रेस लिखा रहेगा और फिजिकल एड्रेस में ये एड्रेस आपका लिखा रहेगा, जो कि फिजिकली है वो हम मिटा नहीं सकते हैं। और वो वायर का जो है ऐसा लिखा रहेगा, यहाँ पर देखिए दिखा रहा है, और वायरलेस रहेगा तो इस उसको वो भी ऐसे ही रहेगा, राइट। लेकिन उसको ऊपर देखिए यहाँ पर जो एडेप्टर का नाम जो लिखा रहेगा ये रहेगा वायरलेस, राइट। यहाँ पर लिखा रहेगा लोकल एरिया कनेक्शन। इससे हम समझ पाएंगे इससे हमारा mac address क्या है।